नमस्कार, मैं तेजल आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के डेली करंट अफेयर्स क्विज हिंदी भाषा में। आज के क्विज का पहला सवाल, कौन सी भारतीय पनडुब्बी पहली बार इंडोनेशिया में डॉक की गई थी? सही जवाब है आईएनएस सिंधु केसरी। हाल ही में पहली बार एक भारतीय पनडुब्बी इंडोनेशिया में डॉक की गई। 3000 टन वजनी डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बी आईएनएस सिंधु केसरी सुंडा जलडमरूमध्य से गुजरने के बाद पहली बार परिचालन कायाकल्प के लिए जकार्ता पहुंची। अगला सवाल, सुप्रीम कोर्ट में निर्णयों के तटस्थ उद्धरण या न्यूट्रल साइटेशन की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? सही जवाब है डी वाई चंद्रचूड़। मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा कि उच्चतम न्यायालय ने अपने सभी फैसलों के लिए न्यूट्रल साइटेशन पेश किया है। सीजेआई ने उम्मीद जताई कि उच्च न्यायालय भी अपने फैसलों के लिए न्यूट्रल साइटेशन का पालन करेंगे। दिल्ली, केरल और मद्रास उच्च न्यायालयों ने पहले ही न्यूट्रल साइटेशन पेश किया है। अगला सवाल, किस देश को हाल ही में चीन से 700 मिलियन अमेरिकी डॉलर का फंड प्राप्त हुआ? सही जवाब पाकिस्तान। पाकिस्तान को हाल ही में चीन से 700 मिलियन अमेरिकी डॉलर का फंड मिला है। पाकिस्तान के वित्त मंत्री इशाक डार ने कहा है कि पाकिस्तान को अपने सहयोगी चीन से 1.3 बिलियन और मिलेंगे ताकि वह तेजी से घटते विदेशी मुद्रा भंडार को बढ़ा सके। चौथा सवाल, कौन सी राज्य सरकार देश की पहली मरीना या एक नौका बेसिन विकसित कर रही है? सही जवाब है कर्नाटक। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने कहा है कि राज्य सरकार कर्नाटक में तटीय पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए उडुपी जिले के बेंदूर में देश की पहली मरीना या नौका बेसिन का निर्माण करेगी। अगला सवाल, किस राज्य में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शबरी माता जन्म जयंती के अवसर पर आयोजित कोल जनजाति महाकुंभ को संबोधित किया? सही जवाब है मध्य प्रदेश। केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने 24 फरवरी 2023 को सतना, मध्य प्रदेश में शबरी माता जन्म जयंती के अवसर पर आयोजित कोल जनजाति महाकुंभ को संबोधित किया। छठा सवाल, किस राज्य में एलोरा अजंता अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया था? सही जवाब है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में 25 फरवरी से 3 दिवसीय एलोरा अजंता अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड ने महोत्सव का उद्घाटन किया। सातवां सवाल, किसने सिक्किम में 19वें वार्षिक सीपीए सम्मेलन का उद्घाटन किया? सही जवाब है ओम बिरला। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने गंगटोक सिक्किम में राष्ट्रमंडल संसदीय संघ भारत क्षेत्र के 19वें वार्षिक जोन तीन सम्मेलन का उद्घाटन किया। बिरला ने कहा है कि सीपीए भारत क्षेत्र का जोन तीन एक महत्वपूर्ण मंच है, जहां पूर्वोत्तर क्षेत्र के विधायक कई विषयों और मुद्दों पर चर्चा करते हैं और आम समाधान पर पहुंचते हैं। आठवां सवाल, किस राज्य की टीम ने तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती? सही जवाब मध्य प्रदेश। हॉकी मध्य प्रदेश ने फाइनल में हॉकी महाराष्ट्र को पाँच एक से हराकर आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 जीती। नौवां सवाल, किसने फीफा फुटबॉल अवार्ड्स 2022 में FIFA player of the year का पुरस्कार जीता? सही जवाब है लियोनेल मेसी। कतर में दिसंबर में अर्जेंटीना के साथ अपना पहला विश्व कप खिताब जीतने के बाद लियोनेल मेसी को FIFA player of the year चुना गया था। इस 35 वर्षीय फॉरवर्ड विश्व कप फाइनल में दो गोल किए थे, जिसे अर्जेंटीना ने जीता था। दसवां और आखिरी सवाल, किसने Spanish para badminton international tournament में पुरुष एकल में रजत पदक जीता? सही जवाब है प्रमोद भगत। ओडिशा के प्रमोद भगत ने Spanish para badminton international tournament में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया। उन्होंने स्पेन के विक्टोरिया में लेवल द्वितीय टूर्नामेंट की दो स्पर्धाओं में दो पदक जीते। प्रमोद को एकल स्पर्धा में रजत पदक से संतोष करना पड़ा, क्योंकि उन्हें फाइनल में इंग्लैंड के डेनियल बेथेल के खिलाफ 1821 और 821 से हार का सामना करना पड़ा। दोस्तों, ये थी हमारी आज की डेली करंट अफेयर्स क्विज हिंदी भाषा में। मिलते हैं अगले सत्र में। आप सभी का बेहद शुक्रिया।